प्रकाश यही डालेंगी कि सबसे बड़ा प्रकाश बगल में बैठी है तो इससे बड़ा प्रकाश क्यों नहीं अगर इन्होंने दुबारा सोचा है भुछपूरी सिनमा को उत्थान देने के लिए और कुछ सोचा है और उसमें हम दोनों को जोडने के लिए तो ये पूरा साधूवाद इनको जाता है बहुत कुछ अच्छी कहानी हाथ लगी और संतोष भाई जैसे इनको मैं पंडित जी कहता हूं पंडित जी ने सोचा हम दोनों को बहुत हम लोगोंने जब भी सिनमा किया बहुत ही सिनमा बोड़ा पॉफलर रहा और इसके बाद ये कहानी सुनी αλλά राट को है शांदार कहानी और इसके सहांदार कहानी और उसके लिए मधू जी है Soda Jacob धन्यवाद दूँगा बहुत बहुत बनी हापी मैं और दिन्च बाबु साथ में वे रगन वा कोगो है है रभी जी बात करें इस फिल्म की कहानी के पर सुनने में आरा सुधागर फिल्म से प्रेवित है आत्राज के बार है और ये दिलिव कुमार है अब भी बहुत कुछ है एक बार बताए लेकिन एक आनंद यही है कि बेस पार्ट है कि इस टाइम हम लोग ने सोचा है कि किसी को इंडस्टी के लिए दोस्तों के लिए और समग्त हिंडूस्तां के ले की दिनेकर neuralवी साथ आ रहे हैं और संतोष मिश्रा इसको डडेट करएा है मैम इसको प्रिदूस कर रही है और यह बहुत बड़ी इंडस्टी के लिए बहुत ही आज इससे बड़ा खुशी का दिन रक करती हैं आपके लिए कितना फाब हो जाते हैं हमनों के लिए इससे बड़ी बात कोई नहीं हो सकती पहले दिलिप साहब आये थे दिलिप साहब ने हमारे साथ तुल्म बनाई जी पी सिपी साब आया मिजी जॉइन के और उसके बाद बहुत बड़ा गया और फिर प्यांका प्याच उनों ने रखा है वो चाहती है बॉलिवुट कर सकती है तेलगु बनाएं मराथी बना सके बहुत सारा सिनमा हम लोगों पर उनका एक बहुत बड़ा एक फेवर कह सकते हैं बहुत बड़ा इससान है कि इस इंडस्टी को लाइम लाइट में रखें जिसको एक बहु जिसको आपको सब्सक्राइबा गारी बातों है जाता है तो मायं आपका आने से लेक बहुत है करें लिख वाज़ियर आंशीय है जो जारखें ड़ाने एक जएगिवी आपको जितना आपको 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 दहनले डंगा देएं तो मैंगर कि नाहा हम एको अनों पन् अगर उनके पास कोई बढ़िया कहानी चले जाए और वो इतने बहुत बिजी रहते हैं वो जरूर करेंगे और वाइ नौट वो इस अलवेज रेडी जहां भी यूपी की बात आया भुछपुरी की बात आया जहां भी इस भाशा की बात आया एवन अभी शेक बाबु हम अब दोगा इस्तमाल करते हैं यह वरी प्राउड भोछपुरी पीपल लोगों को बड़ा गर्भ है कि लोग उस माटी से बिलॉंग करते हैं और यह बहुत ही फक्र की बात है कि हम लोग इस माटी से बिलॉंग करते हैं और उसको बोलने में या उसमें उससे जुड़ने में हम लोगों को ज़रा भी शरम नहीं अभी सोची प्रियांका माम और शीज हाउस होल नेम नियॉक में आप जाए अमेरिका में जाए यॉरॉक में जाए एवरी वेर इन अमेरिका जाए हर वेडरूम में हर घर में वाइट लोगों के बीच में उनकी चर्चा होती है और वो एक भुछपूरी फिल्म बना रहे हैं, कितना बड़ा कॉम्बिनेशनल, इससे फेंटास्टिक थिंग, मतलब इससे अमेजिंग कुछ नहीं हो सकता, इससे ग्रेट डेयर, मैं पूरी टीम को साधुवाद देता हूं कि ये इतना अच्छा मौका मिला, और थाइंक यू और वेवाच को लेकर आप लोग कितना एक्साइटे हैं? इसके पहले तो मैंने नहीं देखा था, पर निश्ची तरूप से हम लोग जो हैं, वो प्रियांका अमयम के बहुत बड़े खायन हैं, तो अब तो हमें देखना ही है, और उनकी कोई फिल्म हम नहीं छोड़ते, सारी फिल्में देखते हैं, तो बेवाच के लिए भी हम बहुत सराहल और अलग धटकी फिल्म पी, पारिबारी फिल्म पी, जिसको दर्शो को ने सके टिट दिया है, तो या पच्छी फिल्म भी बना सकते हैं, तो क्या ये सिंधिला आगे भी जारी रहेगा? जी बिल्कुल जारी रहेगा, मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता है, और एक नायक होने के नाते, मैंने ये अपना जो प्रोड़क्शन हाउस शुरू किया था, वो इसलिए किया था, कि मैं किसी और को दोश नहीं देना चाहता था, कि भोजपूरी में जो फिल्मे बननी चाहिए, वो नहीं बन रही है, कोई नहीं बना रहा है, कोई नहीं बना रहा है, तो कोई बात नहीं, हम बनाएंगे, और यहीं सोच के हमने शुरुवात किया था, और जो भी फिल्मे मैंने बनाई, अउलाद, प्रेम, किरोग, भहिल, या भी राम लखन, उसको बहुत सारी इसी फिल्में की परिवार की थी, इसी फिल्में हम लोगों ने विधाता की थी, हम लोगों ने ये अटेम्ट बहुत सालों से किया, बट होता क्या है कि एकाद दो फिल्मों को लेके ही पूरे भुछपुरी सिनमा की छवी को लेके, वैसे हमने विदाई फिल्म को पटक के मारने लगते हैं हाला कि आतंक मचा है सारी इंडस्ट्री में हम तो बहुत सारी इंडस्ट्री में काम करते हैं हम तेलगू भी करते हैं हम कनड़ा भी करते हैं बहुत सारा हंगामा वहां पर भी है बहुत सारे हॉट गाने वहां पर भी है लेकिन जहां मिला भोजु को ने फिल्में ही देखी नहीं फिल्में और सवाल लेके हमेशा एक दम तीर लेके आठ आज ही मार देगे जान से टाइप सब तयार रहे हैं अच्छा भया कौन पिच्छर आखरी में देख ले रहा यह बता दा तो वो ग्यान है नहीं खेर कितना चैलेंजिंग रहेगा लोगों का माइंसेट बदलने के लिए लोग की कहते हैं लोग पैमिली के साथ किन एजुकेटेड ओडियंस कितनी आएगी देखे उसके लिए जिस दिन भारत जिस दिन बिहार सरकार यूपी सरकार मल्टिप्लेक्स में महारास्टा की तरह कंपल् मैं तो धन्यवाद दूँगा कि हम लोग भगवान हैं हमारी ओडियंस कि ऐसे में भी फटेवे स्पीकर के साथ भी बैटके सिनमा देखती हैं शर्ट निकाल के हवा मारते रहते हैं सिर्फ भोचपूरी प्रेम में हमारे भोचपूरिया स्टारों के प्रेम में उस बोली के प्रेम में बट वहाँ पे बिहार आप लोग हैं आप लोग सब कुछ करवा था आप लोग सरकार बदलवा दे तो आप लोग बहुत शक्तिशाली लोग बिहार उपी सरकार महरास्टा में जैसे कर दिया अगर वह ऐसे कर दे कि कंपलसरी आफ्टू पूट मल्टिप्लेक्स म बनेंगे हम लोग कंभी अच्छी फिल्मय बनाएंगे क्यूंट याव बनाएं जब हम बड़ी दूसरी इंडस्री में काम करके इतना नाम कर रहे हैं हम शाम बेनेकल और मनी रत्नम साहब के साथ हम काम करते हैं तो वही परफार्मर मैं हूँ मैं यहां भी कर सकता हूँ दिनेश बाबू इतने सालों से सुपरस्टार है यह भी आता है तो वह आल वेटिंग पर ऐसा हमको भी सहराड बनाना है और वो तड़भ है वो एक अक्रोश भी है न ह्यन्याइं यह वो इनका कहना यह ही रहता है हम लोग इन से पूछते हैं कई बार कि जब आप से पूछा जाता है तो आप बोलते क्यों नहीं है तो ये कहते हैं कि जिसका काम बोलता है उसको ज्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं होती है तो हम लोग मानते हैं इस बात को इनका काम निश्चित रूप से बोलता है क्योंकि करीब 10-15 साल से हम लोग साथ में जुड़े हैं और जितनी फिल्में इन्होंने लिखा है अब तो ड संतोज जी जिन्होंने उसमें बदलाव लाया और आज भी यह बदलाव के लिए तयार रहते हैं आप देख सकते हैं कि सबी लोग मसाला फिल्में बनाने के पीछे भाग रहे हैं शब लोग ऐसा सोचते हैं कि तीन दीन में हम कैसे पूरी फिल्म की रिकवरी कर लें एसे समय पर संतोज जी एक ऐसी फिल्म बनाने के बारे में सोच रहे हैं कि भारत स्वक्ष होगा, हम इसे स्वक्ष करेंगे, आप आएं या ना आएं, हम तो करने चल दिये हैं। हाँ, हाँ, डोन लेठर को। होगी और बहुत ज़रूरी है, इंडिया हाँ, हम जब ट्रावल करते हैं अबरॉड अभी मैं सिंगापूर में था, वहाँ पर आप एक कच्रा फिकते हो 500 डॉलर आप पर चार्ज होता, चुंगम खाओ या सिग्रेट पीओ, तो यह थोड़ा सा फिर्म और थोड़ा स्ट्रिक हो जाए, यह सब चीज़ों को लेके तो हम अपना देश बहुत सुंदर देखें